जैसे हमारे देश में पर्दा प्रथा नहीं थी, तो पर्दा प्रथा सिर्फ इसलिए आई क्योंकि मुगलों से अपनी रक्षा करने के लिए। पर्दा प्रथा हमारे देश में कभी थी नहीं।
हमारे पास डिग्री भी होगी, जैसे कि मैं अभी ग्रेजुएशन कर रही हूँ इंग्लिश ऑनर्स से, तो मेरे पास डिग्री होगी, साथ में जो संस्कार है जो भारतीय संस्कृति में है और जो होने चाहिए, जो एक इंसान बन सकता है, जो मानवता होती है, जो मानवता गढ़ी जाती है, वो हमारे कॉलेज में गढ़ी जाती है।
सी प्लस प्लस में कौन सा संस्कार डाल दोगे तुम?
सी प्लस प्लस में हम संस्कार नहीं डालेंगे, पर अधिकतर देखा जाता है जो टेक्नोलॉजी के बच्चे होते हैं उनका सिर्फ माइंड और उनका जो इन्वायरमेंट होता है वो सिर्फ वहीं तक सीमित रहता है। जबकि जब हम Dev Sanskriti Vishwavidyalaya से बी सी ए परसीव कर रहे हैं तो वहाँ पे हम शिक्षा के साथ साथ विद्या भी सीख रहे हैं, टेक्नोलॉजी के साथ साथ वहाँ के संस्कारों को भी अपना रहे हैं।
अगर ऐसा हो जाए कि महिलाएं कमाएं अब पुरुष आराम से घर में बैठे, कोई दिक्कत तो नहीं है?
कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई इश्यू नहीं। अगर वो घर का काम संभाल रहे हैं तो हम बाहर का संभाल सकते हैं, कोई इश्यू नहीं है सर।
क्या बोल करके लाया गया आप लोगों को, ये बताइए।
हमें यहाँ पर ये बोल के लाया गया है कि माननीय मुख्यमंत्री जी आएंगे और उनके स्वागत में हम मंत्रोच्चार करेंगे, ताकि उस प्रकार से हम उनका स्वागत करें अपनी संस्कृति के तरीके से।
अपनी संस्कृति के तरीके से। अपनी संस्कृति क्या है?
भारतीय संस्कृति। भारतीय संस्कृति।
भारतीय संस्कृति क्या होती है भाई, जरा बता दो मुझे। बताओ बताओ।
जिसकी शुरुआत सांस्कृतिक कार्यक्रम से हो, जो हमारे ऋषि मुनि ने हमें दिया है, जैसे कि अ, संस्कार हमारे और मंत्र जप करना, ऐसे ही इसलिए हमें मंत्र उच्चारण के लिए यहाँ पर बुलाया गया है।
सांस्कृतिक और संस्कृति में क्या अंतर है? बताओ बताओ, किसको पता है? हाँ आ जाओ, हाँ बताओ बताओ।
सांस्कृतिक यानी कि जो जैसे ये उत्तराखंड राज्य है तो यहाँ के संस्कृति को अपना प्रचार करना कि यहाँ के कल्चर संस्कृति जैसे कि उत्तराखंडी डांस हो गई। और संस्कार यानी कि जैसे कि पुराने ज़माने में हमारे ऋषि मुनि मंत्रों के साथ उच्चारण करते थे, वेद पाठ करते थे, तो उसका क्षय हो गया। उसी तरीके से हम सभी यहाँ पे Dev Sanskriti Vishwavidyalaya से पधारे हुई हैं छात्रा, और हमारे हमारे यहाँ पे प्राचार्य भी बैठे हैं और हमारी मैम भी आई हुई हैं। और जब मुख्यमंत्री जी आएंगे तब हम उनका वेद मंत्रों के साथ स्वागत अभिनंदन करेंगे।
ये वही बात, देखो पूरी बात समझ में आ गई है, लेकिन अभी सांस्कृतिक सांस्कृतिक वेद मंत्रों को लेकर के बात नहीं करूंगा मैं, वरना क्या हो जाएगा पूरा आप लोग सोचोगे क्लास ही चालू हो गया यहाँ पर, और क्लास का क्लास हमें चालू नहीं करना है। आप मतलब आप क्या कहेंगे, दो शब्द कह दीजिए आप पहले।
माननीय मुख्यमंत्री धामी जी आज यहाँ आए हैं, तो हमारे प्रशासन को ये बोला गया कि आप अपने यहाँ से, चूँकि नारी शक्ति वर्ष चल रहा है, तो इस महोत्सव में हमारी देव कन्याएँ जो अपन यूनिवर्सिटी में हैं, इनका एक अनुभव और माननीय मुख्यमंत्री जी के सामने ये बताना होगा कि वास्तव में जो संकल्प माननीय मोदी जी, प्रधानमंत्री जी और धामी जी का है, वो इन बच्चियों के माध्यम से, ये देव कन्याओं के माध्यम से ये प्रस्तुत होगा कि वास्तव में जो उनकी थीम है, जो उनकी सोच है, उसको लेके हमारा देश अग्रणी है, खासकर उसमें उत्तराखंड और उत्तराखंड में Dev Sanskriti Vishwavidyalaya इसको रिप्रेजेंट कर रहा है। यही हम कहना चाहेंगे।
चलिए, एक बात तो तय है कि भाई नारी शक्ति महोत्सव हो रहा है ना यहाँ पे, कौन सा महोत्सव हो रहा है?
नारी शक्ति महोत्सव।
ये नारी शक्ति महोत्सव होता क्या भाई, जरा बताओ मुझे, क्या मतलब है नारी शक्ति महोत्सव का?
जो नारी थी पहले ज़माने में जैसे होता था कि बाहर नहीं निकलने देते थे और वो स्वावलंबित नहीं थी, अब के ज़माने में ऐसा है कि इतनी भीड़ में आ रही हैं और स्वावलंबित भी है। तो इसी को प्रेरित करती है हमारी भारतीय सरकार और जो लोग हैं वो इस चीज़ को बढ़ावा दे रहे हैं कि हमारी जो
नहीं, ये बताइए मुझे, ये सारा का सारा जो मामला है वो कुछ किसी और को बोलना, आगे आ जाओ खड़े होकर के, मैं अंदर नहीं आ सकता फिलहाल अभी। ये बताओ, ये हर जगह जो कार्यक्रम होता है वो होता है क्या? नारी सशक्तिकरण, यही होता है ना, नारी सशक्तिकरण होता है, नारी शक्ति महोत्सव हो रहा है, पुरुषों का क्या करें, छोड़ दे उन्हें?
<laughs> वो अपनी जगह ठीक है, बट मैट्रियार्की भी तो ज़रूरी है ना, जैसे पैट्रियार्की है ऐसे मैट्रियार्की भी ज़रूरी है।
मैं वही तो कह रहा हूँ कि भाई इक्वल इक्वल का मतलब क्या होता है, इक्वालिटी का मतलब क्या होता है बेटा बताओ।
सर, नारी सशक्तिकरण का मतलब ये है कि नारी को सशक्त बनाना, ना कि पुरुष वर्ग को पीछे छोड़ देना, जो कि हमारी प्राचीन सभ्यता में नारी के उच्च स्थान पर थी, जिसका स्थान गिरा दिया गया बीच में। तो अभी नारी सशक्तिकरण का
गिराया गिराया नहीं गया बेटा, नारी का जो सम्मान है, जो सशक्त जो शक्ति है ना, कभी गिराया नहीं जा सकता है, कोई नहीं गिरा सकता।
पुरुष वर्ग ने कहीं ना कहीं ऐसा सोच लिया कि आज
तुम आगे आ जाओ, तुम आगे आ जाओ, तुम इधर आओ। <laughs> ये तो लड़ाई करेगी, बताओ।
नहीं नहीं झगड़ा नहीं करना है। जैसे मेरे कहने का अर्थ है कि जैसे मुगल आए तो औरतों की हिफाजत करने के लिए उनको पर्द, जैसे हमारे देश में पर्दा प्रथा नहीं थी, तो पर्दा प्रथा सिर्फ इसलिए आई क्योंकि मुगलों से अपनी रक्षा करने के लिए। पर्दा प्रथा हमारे देश में कभी थी नहीं, तो मुगलों से अपनी रक्षा करने के लिए हमने पर्दा डाला, लेकिन आज उसको कुप्रथा बना दिया गया है, उसको पर्दा प्रथा का नाम दे दिया गया है। ऐसे ही दहेज प्रथा है, हमारे देश में कभी दहेज प्रथा थी ही नहीं। बड़े जो बड़े अमीर लोग थे उन्होंने अपनी बेटियों को दहेज मतलब सामान देना शुरू किया, लेकिन मध्यम वर्गीय लोगों ने क्या किया कि उसको दहेज प्रथा के रूप में परिवर्तित कर दिया। तो नारी सशक्तिकरण का मतलब है अप नारी को सशक्त करना, उसके अंदर जो शक्तियां हैं।
कितनी शक्ति चाहिए ये बता दो हमें।
<laughs> सर, कहीं ना कहीं नारी आज हर क्षेत्र में पीछे थी, तो उसको अपने उद्देश्यों को जानना कि वो है क्या असल में।
एक बात बताओ मुझे भाई, सारा का सारा जो है आपको इक्वल इक्वल सब जगह कर दिया गया कि नहीं कर दिया गया है?
अभी किया गया है ना, अब बढ़ रही है ना नारी, उसको
पुरुषों जो जो पुरुष जो है मेंटली मेंटली प्रॉब्लम में आ जाता है वो क्या करेगा?
तो सर नारी को बढ़ना,
नारी इतना आगे बढ़ गई है कि उसके रील इतने इतने चलते हैं कि पुरुष का दिमाग खराब हो रहा है।
पूरी बात तो सुनिए, नारी को आगे बढ़ाना है लेकिन अपनी संस्कृति के साथ, ना कि उसकी प्राचीन सभ्यता को बढ़ाना है। नारी को अपनी संस्कृति के लेके आगे बढ़ना है कि उसके कर्तव्य क्या है, उसको प्राचीन सभ्यता।
चलो एक बात एक बात एक बात बताओ, जो आपने अभी थोड़ी देर पहले बोला कि हमें है ना। साड़ी, सुनो सुनो सुनो, हमें पर्दा प्रथा की बात कर दी, बहुत सारी बातें कर दी। क्या लड़कियों को जरूरी है कि जींस स्कर्ट पहन के बाहर घूमे?
वही तो मैं बोल रही हूँ कि उन्हें प्राचीन सभ्यता नहीं अपनानी है। जरूरी है कि लड़के सिगरेट पी रहे हैं तो हम भी जाके उनकी वही कामना करके सिगरेट पी, ये नहीं करना है हमें। हमने हमें जो
नारी सशक्तिकरण का असली मतलब क्या है? नारी सशक्तिकरण का मतलब क्या है? नारियों को क्या मिल जाए तो सशक्तिकरण हो जाएगा, ये बता दो
सर उसके सही कर्तव्य, उसकी जिम्मेदारियाँ।
क्या मिल जाएगा? हाँ जी,
आत्मनिर्भरता और इंडिपेंडेंसी अगर मिल जाए तो, जैसे कि वो जो सेवन राइट्स है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, अगर उन पे खरी उतर जाए नारियाँ, मतलब हमें मौका दिया जाए खरा उतरने का, तो इक्वालिटी ऑब्वियसली आ ही जाएगी।
अरे मिला हुआ भाई, आपको भी मिला हुआ है, बराबर मिला हुआ है।
इसलिए हमें मिला हुआ है, लेकिन कुछ अब भी ऐसी है जिन्हें उनके बारे में भी नहीं पता है, तो उनको बाहर निकालना है ना।
सरकार है वो आगे बढ़ा रही है। जो हमारे मतलब फंडामेंटल राइट्स हैं और इक्वालिटी है वो सबको नहीं पता है, सब इतने ज़माने में नहीं पढ़ी हुई है, तो वो जागृत करने के लिए ही सरकार ये सारे जो कैंप्स चला रही हैं, ये सारे ऑर्गेनाइजेशंस हो रहे हैं, ये सब होते हैं इसीलिए।
ये बता दो, नारी शक्ति का मतलब पुरुषों के खिलाफ तो नहीं है ना, ये बता दो।
नहीं नहीं <laughs> बिल्कुल नहीं।
ये बहुत ही टेंशन होता है। लेकिन देखो, एक फिल्म आई थी, ये कहा गया था कि मर्द को दर्द नहीं होता, लेकिन दर्द होता है भैया, होता कि नहीं होता?
होता है।
पुरुषों के लिए मैं दो शब्द बोल दो कि भाई उन्हें भी दर्द होता है, उन्हें भी तकलीफ होती है, बता दो तो कम से कम, ताकि इन्हें समझ में आए कि आप लोग जो खिलाफ नहीं हो। बहुत लोग सोचते हैं कि आप लोग खिलाफ हो गए हो।
ऐसा कुछ नहीं कि मर्दों को दर्द नहीं होता है, दर्द उन्हें भी होता है, बस वो एक्सप्रेस नहीं करना चाहते हैं। वो अपने आप को बहुत ऐसा शो करते हैं कि बहुत ज़्यादा मजबूत है, बट दर्द उन्हें भी होता है। जितना हमें दर्द होता है उतना दर्द उन्हें भी होता है।
अरे एक एक विषय था, और भी कुछ कहना बेटा, तुम्हें लड़ना तो बता दे, और भी कुछ
नो सर, लड़ना नहीं, बस अपनी बात को सबके सामने रखना है। और जैसे अभी आपने कहा कि पुरुष वर्ग को दर्द नहीं होता जैसा, तो ऐसा हमें नारी को आत्मनिर्भर करना है। अगर हमारे घर में टीवी आ रहा है तो हमें यही क्यों सोच रखनी है कि उसका खर्चा सिर्फ पुरुष ही देगा, क्यों हम नहीं दे सकते? हमको ऐसी सोच रखनी है ना सर। ऐसा नहीं रखना है कि जैसे कि आ, किसी रेस्टोरेंट में लड़की लड़का खाना खाने जा रहे हो।
ऐसा अगर हो जाए भाई, किसी और को कहना है तो कह देना, अगर ऐसा हो जाए कि महिलाएं कमाएं अब पुरुष आराम से घर में बैठे, कोई दिक्कत तो नहीं है?
कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई इश्यू नहीं। अगर वो घर का काम संभाल रहे हैं तो हम बाहर का संभाल सकते हैं, कोई इश्यू नहीं है सर।
हाँ बेटा कुछ,
मतलब आपने कहा महिलाएं कमाएंगी और पुरुष घर में बैठ जाएंगे। अब महिला अभी नारी सशक्तिकरण चल रहा है, तो इसमें क्या है कि जो करती है महिलाएं काम करती है, आज सब कुछ मिल रहा है हमें, पढ़ेंगे करेंगे सब कुछ करेंगे और नौकरी कर रहे हैं, बट कितनी होती है शादी से पहले कितनी महिलाएं काम करती हैं और शादी के बाद कितनी महिलाएं छोड़ती हैं, और एक बच्चा पैदा होने के बाद कितनी महिलाएं बाद में बचती हैं काम करने के लिए। अब वो काम छोड़ रही है ना धीरे धीरे जैसे बढ़ रही जिम्मेदारियाँ, तो अगर पुरुष और महिला दोनों साथ में काम, मतलब घर का काम भी करो और कमाएं, तो ये तो होगा ना बराबर।
बाकी सभी दुख दर्द को लेकर के बाद में बात करूंगा आराम से, लेकिन आज जो है नारी सशक्तिकरण, नारी शक्ति महोत्सव है और धामी जी को ये लोग मंत्र उच्चारण करेंगे। क्या क्या मंत्र उच्चारण करोगे, कुछ सुना दोगे हमें, ताकि हम बाद बाय the way हम वहां पर मौजूद नहीं हो पाए तो।
मंत्र, महामृत्युंजय मंत्र, स्वस्तिवाचनम और जो शुभकामना मंत्र है।
मैं एक और चीज चाहता हूं, मैं चाहता हूं कि आप लोग ये जरूर बात बताएं कि जिस विश्वविद्यालय से आप लोग हैं उस विश्वविद्यालय में ऐसा क्या खास है कि बाहर अधिकतर ऐसा होता है कि भाई जींस पहन के भी घूम रहे हैं, टी शर्ट पहन के घूम रहे हैं, एजुकेशन क्या डिफरेंस है, ये चीज़ ज़रा बता दीजिए ताकि लोगों को काइंड ऑफ भैया ये प्रचार भी हो जाएगा, लेकिन सुन लीजिए, बता दीजिए ढंग से।
शिक्षा के साथ हमारे कॉलेज में शिक्षा के साथ साथ विद्या भी मिलती है।
विद्या शिक्षा बता दो दो मिनट में।
हमारे पास डिग्री भी होगी, जैसे कि मैं अभी ग्रेजुएशन कर रही हूँ इंग्लिश ऑनर्स से, तो मेरे पास डिग्री होगी, साथ में जो संस्कार है, जो भारतीय संस्कृति में है और जो होने चाहिए, जो एक इंसान बन सकता है, जो मानवता होती है, जो मानवता गढ़ी जाती है, वो हमारे कॉलेज में गढ़ी जाती है। और जो शिक्षा के साथ विद्या ये मिलेगी कि हम किसी को किसी
किसी ने ये कहा था कि ये बच्चे जो धोती कुर्ता पहन रहे हैं, है ना, ये बच्चे मार्केट में सेट नहीं हो पाते। जो सारी बात तुम बताओ, बताओ, जैसे बच्चे धोती कुर्ता जो पहनते हैं उनको टेक्नोलॉजी और टेक्निकल चीज़ों की जानकारी अच्छी नहीं हो पाती है, सच है या झूठ है?
झूठ है, झूठ है, क्योंकि हमारा एक सब्जेक्ट होता है लाइफ मैनेजमेंट, जिसमें हमें ऐसी चीज़ें सिखाई जाती है कि हम हम अपने साथ अपने जो हमारा जो मॉडर्न संस्कृति है उसके साथ साथ अपनी प्राचीन संस्कृति को फॉलो कैसे कर सके और उस चीज़ में हम एडजस्ट कैसे कर करें, क्योंकि आज के ज़माने में लोग लोग के पास पैसा तो है बट।
कोई कंप्यूटर साइंस से है क्या यहाँ पे? कंप्यूटर साइंस से। और कंप्यूटर साइंस में ये बताया जाता है कि जो जावा है, सी प्लस प्लस है, ये सब चीज़ सिखाई जाती है कि मंत्र उच्चारण ही पढ़ाया जाता है सिर्फ?
नहीं, वो भी सिखाया जाता है, पर उस चीज़ को हमारे संस्कारों के साथ हमें सीखना। हमारे पास टेक्नोलॉजी का भी ज्ञान,
सी प्लस प्लस में कौन सा संस्कार डाल दोगे तुम?
सी प्लस प्लस में हम संस्कार नहीं डालेंगे, पर अधिकतर देखा जाता है जो टेक्नोलॉजी के बच्चे होते हैं उनका सिर्फ माइंड और उनका जो इन्वायरमेंट होता है वो सिर्फ वहीं तक सीमित रहता है। जबकि जब हम Dev Sanskriti Vishwavidyalaya से बी सी ए परस्यू कर रहे हैं तो वहाँ पे हम शिक्षा के साथ साथ विद्या भी सीख रहे हैं, टेक्नोलॉजी के साथ साथ वहाँ के संस्कारों को भी अपना रहे हैं।
To the point. और और भी बात करनी है? अच्छा, मैं कहा कि वो लड़ने वाली लड़की तो नहीं है।
Dev Sanskriti Vishwavidyalaya में एक ये खासियत है कि जैसे सारे विश्वविद्यालय में प्लेसमेंट तो होता है, तो हमारे विश्वविद्यालय भी प्लेसमेंट देती है, लेकिन उसके साथ साथ हम एक सोशल इंटर्नशिप करते हैं। एक तो प्रोफेशनल इंटर्नशिप हो गया, सोशल इंटर्नशिप में हम ये करते हैं कि स्कूल में जा कर के लेक्चर देते हैं। लेक्चर में ये ये नहीं कि सिर्फ अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड, समाज के प्रति क्या हमारी जागरूकता होनी चाहिए ये करते हैं। और फिर हमारी प्राचीन सभ्यता संस्कृति में जो प्रतिदिन यज्ञ किया जाता है हम वो जा कर के घर घर में करवाते हैं। और जैसा हमारा संस्कृत डिपार्टमेंट है जी।
डिपार्टमेंट कौन सा है बताओ? संस्कृत।
और जैसा कि आजकल हम लोग जन्मदिन मनाते हैं, केक कट करते हैं, चलो ठीक है हम उसको भी करते हैं, लेकिन उसके साथ साथ हम संस्कार कर, भी करते हैं। और हम उसमें जन्मदिन संस्कार में ये करते हैं कि दीपयज्ञ के माध्यम से मनाते हैं। दीपयज्ञ होता क्या है, तो दीपयज्ञ में हम ये करते हैं कि जैसे हमारी उम्र पच्चीस साल हुई तो पच्चीस साल में हम पच्चीस दीपक जलाएंगे, यानी कि चौबीस छोटे दीपक और एक बड़े दीपक को जलाएंगे। और हम कैंडल को नहीं बुझाते, जैसे कैंडल बुझाते हैं तो हम दीपक को नहीं बुझाते। और हम दीपक इसलिए जलाते हैं ताकि हमारा जीवन उसी की तरह प्रकाशित हो, जिस तरह से सूर्य प्रकाशित होता है और दीपक की लौ सभी को उजागर करती है, उसी तरह से हम सब का जीवन, आपका जीवन सभी का उजागर हो।
बहुत अच्छी बात है। और देखिए ये Dev Sanskriti Vishwavidyalaya है, उस विश्वविद्यालय के छात्र हैं, छात्राएं हैं, छात्र तो नहीं है क्योंकि महिला सशक्तिकरण और महिला शक्ति महोत्सव है ये। अब देखना ये होगा कि ये जो नारी शक्ति महोत्सव है, इस महोत्सव में जो लोग आए हैं उनके लिए कितना बेहतर साबित होता है। धामी जी नारियों के लिए क्या कुछ नया सौगात लेकर आते हैं, जो कुछ भी होगा आप देखते रहेंगे। बच्चों की जो बातें आपने सुनी उससे लेकर क्या क्या कुछ आप कहेंगे, कमेंट सेक्शन में अपनी प्रतिक्रिया दे दीजिए और देखते रहिए the newswala network. बहुत बहुत शुक्रिया।